नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। जितने भी व्यूअर्स हमारे Dainik Shiv Times के समय हमें देख रहे हैं, एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मुद्दा लेकर हम अपनी जनता के समक्ष आए हैं, क्योंकि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स की जहां पर बात की जाती है और कहीं ना कहीं वो जनता के लिए वो पैसा दिया जाता है, पर उसी पैसे का अगर दुरुपयोग हो पर जनता त्राहिमाम त्राहिमाम करती रहे तो हमारे, हमें उन चीज़ों को सामने लाना बहुत ही अनिवार्य हो जाता है। सबसे पहले कहेंगे land mafia, liquor mafia, mining mafia, भर्ती माफिया, अब JK Bank Link Road Branch 31 Crore का घोटाला माफिया। अब कौन-कौन लोग हैं ये आपने कैप्शन में पढ़ ही लिया होगा। शुरू करने से पहले वीडियो हम अपनी जनता से निवेदन करेंगे, आपके सुझाव, आपके कमेंट हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूरे तथ्यों के साथ हम आप तक ये, अ, पूरे जो स्टोरी है वो लेकर आ रहे हैं। आपका क्या कहना है इसमें, क्या राय है, क्योंकि इस समय हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ चुके हैं तथ्यों के साथ एडवोकेट शेख शकील, जो हमेशा ही इन सारे घोटालों को एक्सपोज करते हैं और कहीं ना कहीं सराहनीय कार्य भी है, क्योंकि कार्य वही होता जो जनता हित में हो, और अगर जनता को उसका फायदा ना मिले, जो पैसा जनता के लिए आ रहा हो, तो कहीं ना कहीं शर्म की बात है। और सबसे बड़ी बात, जो भी समय हमें देख रहे होंगे, आप लोगों ने भी कभी ना कभी छोटे-छोटे लोन बैंक से लिए होंगे, तो आपको पता है बैंक अगर लाख रुपए का भी लो-, लोन लिया होगा, आपको पूरी उसे स्टेटमेंट देनी पड़ती है कि आपने लाख रुपया कहाँ यूटिलाइज किया, आपका काम चल रहा है ना चल रहा है। पर सवाल ये है कि दोहरा मापदंड क्यों? गरीबों के ऊपर बैंक की गाज भी गिरती है, रसूखदारों के ऊपर या पॉलिटिकल सियासी लोगों के ऊपर बैंक भी बड़ी दरियादिली दिखाता है। यानी 31 Crore दिए तो सही, पर ये देखेंगे कि हिसाब नहीं कि वो काम कितना हुआ या हुआ भी या नहीं। शेख शकील साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया आपका रश्मि जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
शकील साहब, कोई दोराहे नहीं है, आपने जब भी लाया है, चाहे वो सरकार के स्कैम्स हों, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी के स्कैम्स हों या सियासी लोगों के स्कैम्स हों, और जनता के हित में हमेशा आपने बोला। कई लोग ऐसे भी होते जिन्हों, जिनको आपत्ति भी होगी इस वीडियो से, पर सत्य को कहने से, सत्य को दिखाने से ना हम डरे हैं ना हम पीछे हटेंगे। आप बताइए, Himgiri Infrastructure प्रोजेक्ट जो कहीं ना कहीं ये कहेंगे इसी के तहत 31 Crore का घोटाला JK Bank, और इतनी मेहरबानी, आप चाहें, हम चाहेंगे आप पूरे तथ्यों के साथ जनता के सामने वो सच रखें।
रश्मि जी, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, कंपनीज एक्ट के तहत जम्मू में एक कंपनी रजिस्टर होती है, Himgiri Infrastructure project limited, अ, जिसके शेयर होल्डर्स, डायरेक्टर्स, प्रमोटर्स मोहतरमा Mamta Singh, जोजा Dr.Nirmal Singh,
जी। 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 जी।
हमारे भूतपूर्व स्पीकर और डिप्टी चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर के।
जी। जी।
इसके अलावा हमारे पार्लियामेंट के मेंबर Jugal Kishore शर्मा जी, फिर इसके अलावा हमारे Kavinder Gupta जी, जो कि डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे हमारे जम्मू कश्मीर में, वो भी इसके प्रमोटर, डायरेक्टर, शेयर होल्डर।
जी। जी।
और इसके अलावा और भी हमारे जम्मू की कुछ प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज़, इन्होंने ये मिलकर ये इस कंपनी का गठन किया जिसका नाम मैंने अभी बताया है, Himgiri infrastructure.
Himgiri infrastructure product hydro जी जी।
हाँ जी, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह थी कि इन लोगों ने लिंक रोड शाखा जो है जम्मू कश्मीर बैंक की, JK Bank की, रश्मि जी, उसको इन्होंने अप्रोच किया फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए, ठीक है।
JK Bank की। जी जी।
और वो फाइनेंशियल असिस्टेंस क्यों चाहिए था? क्योंकि इस कंपनी को एक दो मेगावाट का माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट मिला हिमाचल,
यानी बिजली बनाने वाला। ये जनता को, कई लोगों को समझ नहीं आता है कि इन्होंने जो करोड़ करोड़ जो उन्होंने ये दावा किया था बैंक से हमें लोन दिया जाए, एक बिजली का प्रोजेक्ट मिलेगा जो हमारी जनता को बिजली प्रोवाइड की जाएगी।
हाँ ठीक, यस, हाँ, लोगों के लिए, लोगों को, लोगों की सूचना के लिए ये बताना ज़रूरी है कि लोन इसलिए लिया कि एक छोटा हाइडल प्रोजेक्ट मीन्स कि पानी के द्वारा जो बिजली पैदा हो, पैदा की जाती है, वो उसका एक माइक्रो हाइडल प्रोजेक्ट इनको मिला ज़िला चंबा में।
जी। पैदा की जाती है। जी। जी।
आपको पता बड़ा मशहूर है चंबा, बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अल्टीमेटली अब उस प्रोजेक्ट को इन्होंने कमीशन करना था, बनाना था, फिर उसके बाद उसको चालू करना था, तो उसके लिए इनको सरमाए की ज़रूरत थी, पैसे की ज़रूरत थी, तो लिंक रोड शाखा को अप्रोच किया।
जी। जी जी। हम्म।
2009 में इन्होंने पहली दफ़ा दरवाज़ा खटखटाया लिंक रोड ब्रांच का।
जी।
इनका जो पहला प्रपोजल था बैंक ने एग्री नहीं किया, फिर इन्होंने रीसबमिट किया। 2012 में इनका प्रोजेक्ट अप्रूव होता है और इनको जो पहली किस्त, जो पहला टर्म लोन जो है 2012 में 18 करोड़ 18 करोड़ रुपया इनको मिलता है।
जी। जी। करोड़ जी।
और जब इनको ये पहली किस्त मिल गई 18 करोड़ की, तो रश्मि जी जो प्रोसेस ऑफ रिटर्न था ना, जो ये जो पैसा था 18 करोड़, आखिर इसको वापस भी तो करना था, तो वो इनको
बिल्कुल, क्योंकि बैंक तो बख्शता नहीं है, बैंक तो वापस लेता है क्योंकि ये जनता का पैसा है।
बिल्कुल, तो वो इनको 2015 से रिटर्न का प्रोसेस स्टार्ट होना था, लेकिन इन्होंने प्रोजेक्ट शुरू ही नहीं किया।
जी।
और सबसे बड़ी रश्मि जी हैरानगी की बात यह है कि बैंक इनको एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन देता गया, ये बैंक को सब्ज बाग दिखाते रहे और बैंक भी इनके सब्ज बागों में चलता रहा।
जी। चलता रहा।
और अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया कि जिस तरह मैंने आपको बताया कि बैंक वो जो एक्सटेंशन दे रहा था कि हाँ जी हम आपको कमीशनिंग की डेट की जो है वो एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन वो देते रहे। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, इन द मीन टाइम इन्होंने बैंक को ये कहा कि भाई कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट जो है वो बढ़ गई है। फिर इन्होंने कहा जी वहाँ पे कोई क्लाउड बर्स्ट हुआ है, हमारा कोई नुकसान भी हुआ है, तो आप हमें एडिशनल टर्म लोन दीजिए।
बिल्कुल।
और सुनने की बात यह है कि जैसे हम कहते हैं ना डांसिंग टू द ट्यून, ठीक है, तो जिस तरह ट्यून के ऊपर हम डांस करते हैं, तो इसी तरह जो जम्मू कश्मीर बैंक था, जिस तरह ये लोग कहते गए उसी तरह जम्मू कश्मीर बैंक डांस करता गया। और फिर उसके बाद दो टर्म लोन इनको और मिले, एक कोई साढ़े छः करोड़ और भी साथ में सात करोड़, टोटल इकतीस करोड़ तीन किस्तों में रश्मि जी इनको इनको JK Bank ने इनको दिया।
और मिले छः को जी, सात करोड़ जी, JK Bank ने इनको दिया। जी।
अब मज़ेदार बात देखिए, कहीं जनवरी 2018 में और उससे पहले इनको डिफ़ॉल्टर डिक्लेयर किया गया। डिफ़ॉल्टर के बाद ये अकाउंट एनपीए हो गया, मींस के नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जिसे कहते हैं,
परफॉर्मिंग एसेट, यानी आपको जो लोन दिया गया उसके मुताबिक आपने वो काम नहीं किया, उसके चलते।
ठीक है।
बिल्कुल
अच्छा, अब इसके बाद क्या होता है कि ये जनवरी 2018 में इनको सरफेसी एक्ट के तहत भी इनको नोटिस दिया गया। इसका सरफेसी के मुताबिक ये होता है कि जो आपने प्रॉपर्टी मॉर्गेज रखी है, जो आपके जो एसेट्स हैं उनको अटैच किया जाता है, फिर उसकी ऑक्शन का प्रोसेस स्टार्ट होकर बैंक अपना रि, रिकवर करता है।
बिल्कुल पैसा रिकवर करता है। जी
नोटिस भी दिया गया सरफेसी का, लेकिन उसके बावजूद भी क्योंकि हाईली इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटीज़ हमारे जम्मू कश्मीर की, तो इनके खिलाफ कोई कार्रवाई जो है रश्मि जी वो नहीं हुई। इन द मीन टाइम देखिए, ठीक है, इन द मीन टाइम हुआ क्या, मैं आपको बताऊं कि जो बैंक के ऑफिसर्स थे अल्टीमेटली, अब देखिए जिन लोगों ने इतना करोड़ों रुपए का पब्लिक मनी इनको दिया और झूठी ऑडिट की रिपोर्टें जो है वो सबमिट हो रही थी, झूठी प्रोग्रेस की रिपोर्ट सबमिट हो रही थी, ठीक है।
बिल्कुल जी।
और आप बड़ी मज़ेदार मैं आपको बात बताऊं,
शकील जी, एक सवाल आपसे बड़ा ही महत्वपूर्ण करेंगे, हमारी जनता भी जरा ध्यान से सुनिए। जब आपने कहा कि इन्होंने पहली किस्त जो 18 करोड़ की JK Bank ने इन लोगों को दी, जिसमें मिसेज Mamta Singh थी, Dr.Nirmal Singh जी की वाइफ जो जिन कमेटी मेंबर थे, Kavinder Gupta जी थे, Jugal Kishore जी थे जो मेट्रो चला रहे हैं, हमने सोचा शायद मेट्रो के लिए वो ले रहे हैं लोन। उसके बाद Kavinder Gupta जी थे, Dr.Nirmal Singh जी थे। जब भी कभी आप, हम या हमारी जनता जो हमें इस समय देख रही है, क्योंकि बड़े ज़रूरी पॉइंट्स हैं, कभी आप बैंक से लोन लेते हैं किसी अपना रोजगार खोलने के लिए, तो अगर पहली किस्त अगर चाहे आपको बीस हज़ार है या पचास हज़ार है, जब आपके पास आती तो बैंक उसकी वेरिफिकेशन करने आपके घर, आपके बिजनेस पॉइंट पर आता है कि जो पैसा हमने जनता को दिया है वो उसके मुताबिक यूटिलाइज हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर यूटिलाइज हो रहा होता तो बैंक अगली किस्त को देता है, नहीं तो वो वहीं पर बंद कर दिया जाता है। अट्ठारह करोड़ की पहली किस्त दी और बैंक इतनी मेहरबानी कि दूसरी भी दे दी, तीसरी भी दे दी, पर ये नहीं देखा स्पॉट पर जाकर कि वो जनता का पैसा, वो हमारी जनता का पैसा है कि सही जगह यूटिलाइज हो रहा है नहीं, ताकि आने वाले समय में जनता को उसका फायदा मिला। ये दोहरा मापदंड क्यों?
ये सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट बात जो आपने की है, मैं मैंने पहले भी कहा है बैंकिंग के नॉर्म्स हैं रश्मि जी, आप कोई भी एस्टेब्लिशमेंट खोलना चाहते हैं, कोई दुकान के लिए लोन लेते हैं, कोई पोल्ट्री फार्म, आपका पूरी स्टॉक वेरिफिकेशन होती है, तभी जाकर आपको दूसरी किस्त मिलेगी।
जी। जी।
और साथ में आपने सपोज हाइडल प्रोजेक्ट आप बना रहे थे, आपने वहाँ पे अल्टीमेटली सपोज किसी को कोई पेमेंट करनी थी या वहाँ पे कोई एक्सपर्ट्स आने थे, आपने कोई सामान खरीदा, तो आपको ये चीज़ बतानी थी कि पहले हमने जो 18 करोड़ रुपया है वो कहाँ खर्च करना है, ठीक है, उसके बिल सबमिट होने चाहिए थे बैंक को।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
ऐसा कुछ नहीं हुआ। और सबसे मज़ेदार बात, ये जो सारा ब्रीच हुआ, जो वायलेशंस हुई, ये क्यों वायलेशंस हुई? क्योंकि ये सभी लोग बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, क्योंकि मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। और अब देखिए इस केस में वन ऑफ द मॉर्गेजर जो है वो Dr.Nirmal Singh साहब खुद हैं। Dr.Nirmal Singh साहब ने अपनी पर्सनल जो लैंड है सुंजवा, वो उन्होंने इसमें गिरवी रखी है।
जी, वो गिरवी रखी है, गिरवी, बिल्कुल।
तो ये मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि झूठ पे झूठ चला।
जी।
और सबसे बड़ी बात कि एंटी करप्शन ब्यूरो जो साथ में सीबीआई जो इस किस्म के जम्मू कश्मीर बैंक के जो घोटाले हैं, जो फ्रॉड हैं, उसके ऊपर बेतहाशा एफआईआर लगा चुकी हैं।
बिल्कुल।
और रश्मि जी आप जानती हैं कि एसीबी ने बिल्कुल परवाह नहीं की कि मेरा, आपका या किसी और का क्या स्टेटस है या स्टेचर है। आपने देखा होगा कि उमर अब्दुल्ला साहब की भी क्वेश्चनिंग हुई है किसी बॉम्बे के जे, JK Bank के मामले में। इसके अलावा हमारे भूतपूर्व जो वित्त मंत्री थे रहीम राथर साहब, उनके फर्जंद हिलाल राथर, उनको 11 महीने जिसे कहते हैं वो जेल में थे।
जी। बिल्कुल। जी।
11 महीने के बाद जमानत पे वो बाहर आए हैं। आपको सिर्फ ये चीज़ बताने के लिए,
क्योंकि कांग्रेस के नेताओं की भी पूछताछ ईडी के द्वारा हो रही है, यानी जो भी अगर लगता है कि इस तरह की चीजें हैं तो उनका कम एजेंसीज का काम है उनको पूछताछ करना।
बिल्कुल जी ना, ये रश्मि जी मेरा ये जो मिसाल दे के जो मैं बात करता हूँ ना, वो इसलिए मैं एजेंसीज को मैं बताना चाहता हूँ कि हमें आपसे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन हम ये कहते हैं कि एटलीस्ट आप सबको एक आंख से देखिए। कानून इस देश में है, रूल ऑफ लॉ है, आर्टिकल 14, 16, 21 जो भी है, लेकिन आप उसको यूनिफॉर्मली इम्प्लीमेंट कीजिए।
बिल्कुल।
अगर आपने इतने सख्त एक्शन किए बाकी लोगों, आप देखिए पी चिदम्बरम हमारे फॉर्मर होम मिनिस्टर थे, दीवारें फांद के जो सीबीआई के ऑफिसर्स हैं या एजेंसीज के लोग हैं, उन्होंने दीवारें फांद के उनकी कोठी में चले गए, फिर उसके बाद उनको गिरफ्तार भी किया, फिर उसके बाद उनकी ज़मानत हुई, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इससे ये चीज़ इस्टेब्लिश हुई कि इस देश में आपका कोई भी अगर रुतबा है, कोई भी आपकी अगर पोजीशन है, लेकिन रूल ऑफ लॉ से बढ़कर आपने आप नहीं है।
जी बिल्कुल। बढ़कर नहीं है, बिल्कुल।
लेकिन इस केस में आप देखिए, आज मैं पिछले 5 दिन से बोल रहा हूँ, मैंने पहले डैंग साहब से बात की, फिर उसके बाद मैंने डोगरी में एक इंटरव्यू किया, फिर उसके बाद मैंने स्टेट सेंटिनल में भाई रविंद्र जी से बात की।
जी।
लेकिन मैं तैयार बैठा हूँ कि मुझे किसी पब्लिक डिबेट पे जिस पे Dr.Nirmal Singh हो, जिसमें मैडम Mamta Singh हो, जिसमें जुगल जी हो, जिसमें Kavinder Gupta जी हो, मैं उनके साथ पब्लिक में बैठकर पूरा जम्मू का मीडिया, जिसमें चाहे कोई पंजाबी पत्रकार हो या कोई डोगरा पत्रकार हो, कोई भी हो, मेरे जम्मू शहर का मेरा बहन भाई जो जर्नलिज्म में है, मैं सबको फेस करने के लिए तैयार हूँ और प्रोवाइडेड उस डिबेट में ये तमाम लोग भी हों।
जी। जी हाँ, कविंदर को जी जी। जी। बिल्कुल। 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 जी। जी। जी।
मेरी मंशा किसी को कोई किसी की इमेज को टार्निश करने की नहीं है।
जी जी। जी बिल्कुल।
मेरा मुद्दा सिर्फ एक ही है कि इस यूटी में जो एप्लीकेशन ऑफ लॉ है वो यूनिफॉर्म हो, वो कानून सबके लिए, सब पे एप्लीकेबल।
हम्म, सब पे एप्लीकेबल होता, बिल्कुल।
और दूसरी बात जो मैं आपको कहना चाहता हूँ, एक झूठ फैलाया जा रहा है जम्मू शहर में, एक झूठ फैलाया जा रहा है कि वहां तो 80% जो है प्रोजेक्ट के ऊपर काम हो चुका है।
वही, वही उसी की तरफ आ रहे हैं। अगर 31 करोड़ मिला है तो कहीं ना कहीं जनता भी चाहती है कि आप वो चीज़ किस तरह से आपने इस सच को सामने लाया, कितना वाकई काम हुआ, क्योंकि जो एनपीए आपने कहा वो भी इस समय उनको घोषित कर दिया गया, पर कितना काम हुआ, 31 करोड़ का वाकई काम हुआ या काम शुरू ही नहीं हुआ या कितना हुआ, ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे।
अ, रश्मि जी, मैं बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी से ना आपको एक बात कहना चाहता हूँ। ये चंबे से एक दूर दराज एक इलाका है, 16 किलोमीटर इंटरनल जाके, वहाँ पे एक नाला है जिसे साल कहते हैं और इस प्रोजेक्ट का नाम भी साल 2 है, ठीक है।
हम्म, जी। हम्म, जी। बिल्कुल।
वहाँ पे ये प्रोजेक्ट है, मैं आपको वसूख से कहूँगा, अभी कोई साल डेढ़ साल पहले इन्होंने छुटपुट वहाँ पे थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी शुरू की, सिविल वर्क स्टार्ट किया।
जी।
एक ढांचा वहाँ पे अभी खड़ा है। अगर मैं गलत कहूँगा, मैं लीगल एक्शन फेस करने के लिए तैयार हूँ। एक ढांचा खड़ा किया है, उस ढांचे में बांस लगे हुए हैं, बल्लियां लगी हुई हैं, जिसकी कीमत 50 से 75 लाख होगी और कुछ पाइप्स इन्होंने वहाँ पे ले डाउन, ले डाउन की हैं।
बिल्कुल। हम्म। वाह, बड़ी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
जहाँ वो पाइप्स हैं वहाँ उसकी मैं ये कहूँगा एस्टिमेटेड कॉस्ट करोड़ डेढ़ करोड़ की होगी। और ये जो ढांचा है इसकी भी कीमत मैं ये कहूँगा 50 से 75 लाख होगी।
बिल्कुल।
मैक्सिमम मैं मार्जिन देता हूँ 2.5 या 3 करोड़ रुपए का मौके पे वहाँ पे काम दिखता है।
जी।
मैं आज सच कह रहा हूँ आपके साथ, और ठीक है, मैं सब कुछ सामने लेकर आऊंगा।
बिल्कुल, क्योंकि आपके पास तथ्य भी हैं। चलिए समय आने पर वो तथ्य भी सामने, सामने लाएंगे, बिल्कुल, वो हमने भी देखा है,
लेकिन मैं उन, मैं, मैं, रश्मि जी आपके माध्यम से मैं जम्मू कश्मीर की आवाम को बताना चाहता हूँ, झूठ फैलाने की जो कोशिश की जा रही है कि वहाँ 80% काम हुआ है, वहाँ पे ये बहुत बड़ा झूठ है।
ये भी झूठ है। बिल्कुल।
मैंने आपको बता दिया कि वहाँ पर क्या है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और मैं अपने डुग्गर प्रदेश के लोगों को कहता हूँ, जो लोग, अ, एक्टिविज्म में बिलीव करते हैं, जो पारदर्शिता में बिलीव करते हैं, वो वहाँ मौके पर जाके दिखाएं। और ये लोग ये जो हिमगिरी के प्रमोटर्स और डायरेक्टर्स हैं, ये फैक्चुअल पोजीशन और एक इंडिपेंडेंट कमीशन से, इंडिपेंडेंट ऑडिटर से ये लिखवा के लाएं कि इन्होंने 31 करोड़ रुपया कहाँ खुर्द बुर्द किया,
जी। बिल्कुल। अगर, अगर ढाई से तीन करोड़ की बात भी करें तभी अट्ठाईस करोड़ का ही
28 करोड़ कहाँ पे गया, 29 करोड़ कहाँ पे गया। और दूसरी बात, ये जो झूठे सर्टिफिकेट, झूठी रिपोर्टें जम्मू कश्मीर बैंक को दी गई या जम्मू कश्मीर बैंक ने उनको एक्सेप्ट किया, क्या ये जांच?
बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं सवाल तो बैंक पर भी बहुत बड़ा खड़ा होता ना कि आप गरीबों से अगर पचास हजार हजार रुपया भी गरीबों ने लिया होता है, आप तो उनके घर की कुड़की तक करवा देते हैं, आप तो पूरी टीम्स बेचकर उन्हें पूरे बीच बाजार में आप जलील करते हैं। तो आज जिस तरह से प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि करप्शन के लिए कोई जगह नहीं, लेफ्टिनेंट गवर्नर भी अच्छा काम करे, क्योंकि देखा जिस तरह से जेकेपीएसआई का स्कैम लगभग तैंतीस लोगों पर कल एफ आई आर लगे, एक सराहनीय कार्य है। क्या लगता है प्रधानमंत्री जी कहते हैं जीरो परसेंट वाले नेता कोई भी हो, किसी भी पार्टी का हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी का हो, चाहे वो कॉन्फ्रेंस नेशनल कॉन्फ्रेंस का हो, चाहे वो पीडीपी का हो, चाहे आम आदमी पार्टी का हो, चाहे वो भाजपा का हो, गाज हर पर गिरेगी, क्योंकि जो भी जनता के पैसे का दुरुपयोग करेगा। हम उम्मीद करते हैं आपके इस इंटरव्यू के बाद हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो एक बड़ी ही पारदर्शिता रखने वाले एक व्यक्ति हैं, जनता को विश्वास है, इस पर जरूर संज्ञान लेंगे। और हमारी जनता जो इस समय देख रही है अट्ठाईस करोड़, ये उन नेताओं का पैसा नहीं जनाब, ये आप लोगों का पैसा है। इसकी एक पाई पाई का हिसाब होना चाहिए। सर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपको फिर ये कह रहा हूँ, बड़ी जिम्मेदारी से मैंने आपको कहा, 31 मई 2022 को ये प्रोजेक्ट जो है कमीशन होना था और वो भी अमनेस्टी अवेल की है Himgiri Infrastructure ने।
जी।
हिमाचल प्रदेश सरकार को भी ये चूना लगा रहे हैं। बार बार हिमाचल प्रदेश सरकार ने इनको एक्सटेंशंस दी कि आप प्रोजेक्ट लगाइए, लेकिन रश्मि जी 2012 में प्रोजेक्ट का काम शुरू होना था और मैं आपको कह रहा हूं कि एक टीम यहाँ से जानी चाहिए जर्नलिस्टों की और टीम जानी चाहिए प्रोमिनेंट लोगों की, ताकि हम बिल्कुल जम्मू कश्मीर की जनता को बताएं कि 2012 से लेकर 2022 तक द, क्या काम हुआ।
बाईस तक क्या काम हुआ?
हम जाकर दे, हम दिखाएं अपने लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल
और मैं इनको चैलेंज करता हूं जो कहते हैं कि 80 परसेंट काम हुआ, दिखाएं जम्मू कश्मीर के लोगों को कि 80 परसेंट काम हुआ। और दूसरी बात, जम्मू कश्मीर बैंक के वो लोग जो इनके साथ मिले हुए हैं, जिन लोगों ने दुरुपयोग किया अपनी पोजीशन का, क्या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए रश्मि जी?
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
और दूसरी बात मैं आपसे रश्मि जी कहना चाहता हूं कि हिमाचल सरकार ने कहा कि हमने इनको आखिरी मोहलत दी है कि 31 मई तक आप प्रोजेक्ट को कमीशन करेंगे।
इकतीस मई तक, बिल्कुल। जी।
मैंने 9 जून को फ्रेश आरटीआई दी हिमाचल प्रदेश सरकार को कि बताइए 31 मई को प्रोजेक्ट कमीशन हुआ, मुझे गोलमोल जवाब दिया। मैंने कहा अगर कमीशन नहीं हुआ तो आपने क्या कार्रवाई की?
जी।
कहते हैं जी पॉलिसी के मुताबिक कार्रवाई करेंगे।
जी जी।
अगर 31 मई को प्रोजेक्ट कमीशन होता तो वो मुझे लिख के देते ना, इतना हुआ या इतना नहीं हुआ।
लिख के देते कि इतना हुआ है, बिल्कुल, इतना बका, बिल्कुल।
तो मैं आपको तभी ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि जो लोग समाज में ये दुष्ट, ये मैं कहूँगा प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि वहाँ अस्सी फीसद काम हुआ है, वो खुल
बिल्कुल। क्योंकि अपने आप को बचाने के लिए तो ऐसे प्रोपोगंडे चलेंगे ना। ये जनता आज के दौर में हमारी जनता भली भांति समझदार है।
ये
शकील जी, सच कभी छुपता नहीं, सच को दबाने का कोशिश की जाती पर पराजित नहीं होता। ये ये तो आप ही समझ
रश्मि जी, मैं आपके माध्यम से मैं Dr.Nirmal Singh साहब को दावत देता हूँ, मोहतरमा Mamta Singh जी को दावत देता हूँ, Jugal Kishore जी को दावत देता हूँ, Kavinder Gupta जी को दावत देता हूँ, और भी जितने शेयर होल्डर्स, प्रमोटर्स, जितने भी लोग हिमगिरी के साथ जुड़े थे या अभी जुड़े हैं, वो मेरे साथ आएँ।
जी। बिल्कुल।
हम एक पब्लिक डिबेट करते हैं, दूध का दूध करेंगे, पानी का पानी करेंगे।
बिल्कुल।
और मैं welcome करता हूँ एक पब्लिक डिबेट के लिए। आप आइए, हम बात करते हैं। मुझे कोई किसी से कोई मेलाफाइड कंसिडरेशंस नहीं है, कोई बायस नहीं है।
बिल्कुल।
और मैं आपसे भी दरख्वास्त करूंगा, आपका ये जो कैमरा है, ये कैमरा आपका उन लोगों को भी इनवाइट करे, उनके भी व्यूज़ ले।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और मैं जम्मू की जनता का कोई भी जो सवाल है उसको मैं फेस करने के लिए तैयार हूँ।
बिल्कुल।
और मैं आपको फिर एक चीज़ कहूँगा, मेरा मकसद सिर्फ अपने डुग्गर प्रदेश के लोगों को अवगत कराना है कि ये हमारे जो नुमाइंदे हैं, इनका काम था हमारी खिदमत करना, इनका काम था हमारे विकास के काम करना, इनका काम जो था, ये तो बिजनेस में पड़ गए, ये तो प्रोजेक्ट लेना, कंपनी बनाना, फिर उसके बाद बिजली पैदा करना।
जी। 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 बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल। और मैं क्या एक झांसा देना, फिर कहना जी बिजली फ्री देना, किस तरह से फ्री आएगी? किस तरह जब आप प्रोजेक्ट के नाम पर खुद ही डकार जाएंगे, पैसा डकार जाएंगे, तो जनता कहाँ, गरीब बेचारी को कहाँ बिजली पानी मुफ्त मिलेगा?
आप मुझे बताइए, आप मुझे एक चीज़ बताइए, आपने क्या चुनाव इसलिए लड़ा था कि आप कंपनी बनाएंगे और हिमाचल सरकार से हाइडल प्रोजेक्ट लेंगे?
जी। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
आपने तो हमें वादा किया था कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ठीक है।
सबका विश्वास, बिल्कुल।
तो आप तो अपनी प्रमोशन में लगे हुए हैं, आप तो अपनी कमाइयों में जुट गए जिसे कहते हैं।
जी।
और सबसे बड़ी बात, आप लोगों के नुमाइंदे हैं, हमारा हक है आपसे सवाल पूछना, हमारा हक है।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि आप लोगों ने हमारे दरवाजे खटखटाए, हमें विश्वास दिलाया कि हम आपको एक अच्छी सरकार देंगे, साफ सुथरी सरकार देंगे।
बिल्कुल।
आज हम इसीलिए इनसे सवाल पूछ रहे हैं।
बिल्कुल। धन्यवाद शकील जी। जो भी समय हमें देख रहे हैं, खास करके जो कि मिसेस Mamta Singh ji, Dr.Nirmal Singh ji, Kavinder Gupta ji, जो भी इस समय जिनके हमने नाम लिए, Jugal Kishore शर्मा जी, आपके लिए भी वेलकम है। अगर आप अपनी बात तथ्यों के माध्यम से हमारे मीडिया के माध्यम से जनता तक रखना चाहेंगे, हम आपका भी वर्जन लेना चाहेंगे अगर आपकी इच्छा हो। बाकी एक बात है, हम शेख शकील जी की इस कदम की सराहना करते हैं। जो लोग नेता लोग नहीं कर पाए, जिन्होंने जनता के साथ वायदे किए, वो काम इन्होंने कर दिखाया, क्योंकि ये गरीब जनता का पैसा है जनाब, ये हजम होने वाला नहीं है। और साथ ही साथ सब जवाब तो आपको देना ही पड़ेगा। हम इन जिससे इन्होंने बताया तथ्यों के साथ हम जरूर कोशिश करेंगे चंबा तक जाने की, जहां पर ये प्रोडक्ट प्रोजेक्ट जो आज ये कर रहे हैं, प्रोजेक्शन दे रहे हैं कि अस्सी परसेंट हो चुका है। हम भी जनता को सच बताना चाहेंगे कि वाकई अस्सी परसेंट हुआ है या ये झूठा प्रोपोगंडा कर रहे हैं, क्योंकि जहां पर जनता के हित की बात होगी हम सच दिखाने से पीछे नहीं हटेंगे। कोई भी पार्टी हो, कोई भी नेता हो, बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि प्रधानमंत्री जी का नारा है कि ज़ीरो परसेंट टॉलरेंस फॉर करप्शन, चाहे फिर कोई और हो, चाहे वो भाजपा का हो, चाहे वो एनसी का हो, चाहे वो कांग्रेस का हो, चाहे वो पीडीपी का हो, चाहे आपका हो, छोड़ेंगे नहीं जनाब, एक दिन सबको एक्सपोज करेंगे। अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए, क्योंकि ये जनता के हित की बात है। और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।